तो आदमी गड़बर करता ही है तो पूरी चीज़ है कोई फाइदा नहीं हो रहा है एक दम सराबंदी कानून से तो बहुत दों का फायदा हुआ कितनी बड़ी संख्या में लोग ने सराब पीना छोड़ दिया आउ जो बिकरी हो रही है देखने सब्जी वगर असे लेकर केक एक चीज़ का फल का अब कितने लोग गरीब गुरुबा तबका के लोग अपने बच्चों को भेजते नहीं थे हम तो बराबर न कह रहे हैं बर की महिलाएं क्या क्या कही है उसके पती सराब पीते जंजट करते थे जब लागू हो गया सराब पीना छोड़ दिये अब तो लोग ने इसको अब स्विकार किया लेकिन कुछ गड़बड करने वाले लोग पूरा पूरा का पूरा देख नहीं रहें बराबर तो कर रहा लेकिन हमने कहा है कि देखो गड़बड असली काम कर रहा है उसको आइडेंटिफाई करके उसको पकड़ो अब ऐसे ही कर रहा है कि कम मत करिए अच्छा काम करिए उसके लिए हम आपनों को मदद करना चाहरा हैं टो सब हमलों की इच्छा है लग रहा था कि इसको लागू किया गया पहले और по पही अथक तो एक तरह सें जब महिलाओं ने मांग की पंद्रह में तभी नाम का किना न ठीक है अगली बार आएंगे तर लागू करेंगा बोलिए सब लोगों ने समर्थन दिया है तब भाई एक्दम लगनाना चाहिए अभियान में चलाते रहना चाहिए लोगों को समझाना चाहिए कि सराब खराब च जहां जहां सासन है वहां कितना जहरीली सर आप से बढ़ा है आप पूछ लीजे उन्हों से कुछ नहीं बोलता है पहले एक एक चीज छपता था आजकल सब जगह में जो गंदगी हो रही हो नहीं कुछ छप रहा है तो उसको क्या कीजिएगा बैचर आप लोगों का कोई द दिलता है यह हम तो जान रहे हैं उस तो फाकी जो कुछ भी है तो लोगों तक तो सही बात पहुचाता नहीं है कि अ कि अ